नमस्कार, जैसी स्वामिनानर, श्री सहजनन्द गुरुकुल द्वारसन चालित, SSGM, CBSC स्कूल, आपका हार्दिक स्वागत है विद्यारतियों, आज हम पढ़ेंगे क्लास 7 का बाल महाभारत, उसमें चैप्टर 2 है भीष प्रतिग्या पहले हम इनके कठिन शब्दों को जानेंगे ताकि आपको पाठ समझ में आ जाए प्रफुलित, प्रफुलित का अर्थ होता है प्रसन होना, सुशोभित का अर्थ होता है सोभा बढ़ाने वाला अपसरा, परीद देव लोग की नर्तकी, जो सर्ग लोग की नर्तकी होती है, उन्हें हम अपसरा बोलते हैं विराग, विराग का अर्थ होता है उदास होना विलीन, यानि लुप्थ होना, यानि गायब हो जाना एक तरह से अनुमती, आग्या, उद्धिगन यानि बेचैन हो जाना इसमें हिंदी के साहितिक शब्दों का प्रयोग हुआ है व्यथा, व्यथा का अर्थ होता है दुख आगे चलते हैं, कुशागर का अर्थ होता है इसमें तेज नाती का अर्थ होता है बेटी का बेटा अब प्रत्याशित का अर्थ होता है जिसकी आसा ना हो पित्र भक्त यानि पिता का भक्त यानि वो पिता पर की भक्ती करना आजन यानि जीवन भर ब्रह्मचारी ब्रह्मचर का पालन करने वाला यानि अविवाहित देहवशान मतलब देहान कुल्का मुखिया करम का आर्थ होता है सिल्सला अब आये हम पाठ़ पर चलते हैं हमारा है पाठ दो भीस प्रतिग्या हमने पहले पाठ पढ़ा था कि भीस पितामा जो देवरत है उनका जन्म कैसे होता है देवरत कौन थे किस के पुत्र थे उनकी माता का नाम क्या था गंगा वो गंगा के आठवे पूत्र थे क्यों कि गंगा के जो भी पूत्र हो थे वो गंगा नदी में वह प्रवाहित कर देती थी यानि उनको जीवित नहीं रखती थी राजा सांतनु के जब कहने परवनों ने क्या किया जब उन से नहीं रहा गया राजा संतनु को तो वो गंगा को रोपते हैं तो गंगा उनको उनके शर्थ यानि याद दिलाती है कि आपने कहा था ठीक कि मैं जो सर्थ रखूंगी वो आप मानेंगे ठीक है, अब मैं आपको साथ ने रह सकती हूँ, मैं इस आठे पूत्र को कुछ समय के लिए अपने पास ले जाती हूँ, रखती हूँ, तो क्या करती हैं, उस आठे पूत्र यहने देवरत को अपने साथ रखती हैं, उसको शिख्षा दिख्षा देती हैं, अच्छे रिशी मुझे पहचाना वो बोलते हैं हाँ गंगा मैंने आपको पहचाना यह बालक कौन है तो बोलती है गंगा यहाँ पर कि हे राजा यह आपका ही पूत्र है देवर्त इसका नाम है और यह आपका ही पूत्र है तो देवर्त गंगा उन्हें सवब कर देवर्त को वो चली आती है व कि वो देवरत से भीश कैसे बनते हैं आएए आगे जानते हैं तेजर्सी पुत्र को पाकर राजा प्रफुलित प्रसन मन से नगर को लोटे और देवरत राजकुमार के पद को सुशोभित करने लगा यानि क्या हुआ कि वो राजकुमार का जुपाद होता है वो उनको सुसोभी देनी कि वो और भी गौर्वानवित करने लगे क्यों अपने जो उनको सिख्षा दिछा दी गए थी और जो उनको ज्यानत उसके कारण फिर चार वर्स बीद गए एक दिन राजा शांतनू यमना तटकी और घुमने गए तो वहाँ अपसरा यनि अपसरा परी देवलोग की नर्थ की सुन्दर एक तरुडी खड़ी दिखाए दि तरुडी का अर्थ होताया यहाँ पर यूति दिखाए दि तरुडी का नाम था सत्यवत्ति यानि अब यहाँ पर करें कि चार वर्स अराम से अपने पुत्र के साथ उन्होंने राजी संभाला राजी की देख रहें एक दिन वो दर्दी तटकी किनारे वो विच्रड करने यानि गूमने जाते हैं तो अब एक सुन्दर खुब सुन्दर अपसरा जैसी यूती उन्हें दिखती है और वो उधर उसकी और वो राजा शांतनु आकरशित हो जाते हैं फिर वो आगे बढ़ते हैं गंगा की वियोग के कारण राजा के मन में जो विराग चाया हुआ था विराग के मिन्स के उदासिंता चाय हुथी वह इस तरुडी को देखते ही विलीन हो गई यानि क्या हो गई कि कहने कि जगंदा जो उनकी पहली पत्नी थी रानी थी वह अधिन सांद वो वियोग में रहन लगा था लेकिन जब इस तरी को यानि इस लड़की को जब देखते हैं तो क्या आता है उनका जो वियोग होता है वह गयाब हो जाता है वह उसकी और आकरसित हो जाते हैं इस सुन्दरी को अपने पत्नी बनाने के इच्छा उनके मन में ब ले लीजिए फिर मैं आपकी पत्नी बनने को तैयार हों यानि यहां पर क्या करती हो जब इत्ते आकरसित हो जाते हैं उसकी तरफ तो हो अपने प्रेम याशन करते कि है यूति मैं आपसे प्रेम करने लगा हूं और मैं आपसे यहां पर क्याता है राजा उस यूति के हर कई बार उस यूति के नयवना देदी किनार जाकर चक्कर लगात में देखते थे उसको लेकिन कुछ कहने का प्रयास नहीं कर पाते थे लेकिन एक दिन वह हिम्मत करकर उ में मलाहो की राजा मैं सर्दार की बेटी हूँ अगर मेरे पिता अनुमती देते हैं तो मैं आपसे विवा करने के लिए तयार हूँ राज सांतनु ने जब अपने इच्छा उन पर प्रकट की तो केवट राज ने कहा आपको मुझे एक वचन देना पड़ेगा जानते कि वचन क्या है राजा नहीं कहा जो मांगोगे दूँगा यदि वह मेरे लिए अनुचित नहीं हो यहाँ पर राजा जो सत्वती के जो पिता जी होते हैं यह केवटों के राजा तो बोलते हैं कि मैं आपसे एक वचन चाहता हूँ तो यहाँ पर शांतनु बोलते हैं, मैं वचन देने को तियार हूँ, जो आप बोलेंगे मैं करूँगा, लेकिन वह अनुचित ना हूँ, मैं वचन तो दूँगा, अगर अनुचित हुआ तो मैं वह वचन नहीं मानूँगा क्योट राज बोलते हैं, आपके बाद हस्तनापुर के राज सिंगहासन पर मेरी लड़की का पुत्र बैठेगा, इस बाद का आप मुझे वचन दे सकते हैं, वो जानते हैं कि राज सांतनु का पहला पुत्र है ही देवरत, तो बोलते हैं कि अब देवरत है, तो जो इनकी मित्री का पुत्र होगा, वह राज सिंगहासन पर बैठेगा, ना कि गंगा का पुत्र देवरत बैठेगा, आगे बढ़ते हैं, कि वो ट्राज की सर्थ राज सांतनु को ना गवार्त लगी, गंगा सुथ को छोड़कर अन्य किसी को राज गदी पर बठाने की कल्पना तक उनसे ना हो सकी, निरास और उदिग्न मन से वा नगर की ओर लोट आए, किसी से कुछ कहा भी ना सके, पर चिंता उनके मन को कीड़े की तरह कुतर कुतर कर खाने लगी, अब यहाँ पर कहता है, जब केवट राज ने सर्थ रखते हैं, तो वह उस सर्थ को नहीं मानते हैं, वह चले आते हैं, उस सर्थ को नकार रहते हैं, कि नहीं मैं गंगा पुतर ने देवरत को छोड़ कर मैं दूसरी पत्नी जो है, दूसरी रानी जो से बनाएंगे सत्वती कि पुतर को मैं कैसे सिंगहासन दे सकता हूं, राज गदी, वो मन बेचैन उदास होकर वो वापस समाई हूए, यानि व्यथा ने चिंता, दुख समाया हूआ है, जो किसी से हुआ कहने सकता है, एक दिन उसने सांतरों से पूछा, पिता जी, संसार का कोई भी सुख ऐसा नहीं है, जो आपको प्राप्त ना हो, फिर भी इधर कुछ दिनों से आप दुख ही दिखाई दे रह से कहने पा रहे हैं, फिर वो अपने पिता से खोदी प्रशन करते हैं, पिता जी, आपके पास सब कुछ है, लेकिन आपको क्या दुख सता रहा है, कृपया मुझे बताने का कस्ट करें, आगे यदिपी शांतरों ने गोल मोल बातें बताई, फिर भी कुशाग्र बुद्ध पिता जी, देवरत ने को बात समझते देर न लगी, उन्होंने राजा के सार थी, यहनी रत चलाने वाले को, उस दिन केवरत राज की यमना नदिक किनारे, जो कुछ बाते हुई थी, उनका पता लगा लिया, पिता जी के मन की विथा जान का देवरत सीधे केवरत राज के पास गए और उनसे कहा कि वह अपनी पुत्री सत्रती का विवा महराज सांतनु से कर दें, अब वो यहाँ पर कहता है, अपनी मन की विथा वो जान रहते हैं, और फी वो उनके सार्थी के पास जाते हैं, जो उनके साथ हमें से रहता है, वो जाके वो पूरी बात के जानकार हो गई है जो यह बात संभो नहीं हुपाई विवा की और वह वापस चले आए जिसे राजन दुखी है देवरत को जानते देर ना लगी और उत्रन्त ही केवट राज के पास पहुच गए सत्वती के महराज संतनों से विवा करने के लिए वो जाते हैं किवट राज से व बात करते हैं किवट राज अपनी पूत्री के विवा मेरे पिता महराज संतनों से कर दिजिए आगे किवट राज ने वही सर्थ दोराई जो उन्हें सांत्रों के साम रखी थी तो किवट राज तो तयारते विवा करवाने के लिए पूत्री का लेकिन उन्हें वही सर्थ देवरत के सामने रखी कि मैं मेरी पूत्री का विवात होगा लेकिन जो उसकी संतान होगी वहर राज सिंगहासन समालेगी फिर आगे देवरत ने कहा यदि तुम्हारी आपत्ती का कारण यही है तो मैं वचन देता हूँ कि मैं राज का लोब नहीं करूँगा सत्ती का पुत्र ही मेरे पिता के बाद राजा बनेगा यानि क्या करा है कि मैं ठीक है तुम्हारा यहीं संका है तो मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि जो भी मैं राजगर्दी पर नहीं बैठूँगा सत्ती का जो पुत्र होगा वही राज सिंगहासन पर महराज सांतुनों के बाद बैठेगा केवर्ट राज इससे संतुष्ट ना हुए उन्होंने दूर की सोची बोले आरे पुत्र इस बात का मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपने वचन पर अटल रहेंगे किन्तु आपकी संतान से मैं वैसे आसा कैसे रख सकता हूँ आप जैसे वीर का पूत्र भी तो वीर ही होगा बहुत संभव है कि वह मेरे नाती से राज छीनने के लिए प्रत्न करें इसके लिए आपके पास क्या उत्तर है अब यहाँ पर किवर्ट राज एक चाल चलते हैं कहते ठीक है राजा सांतोने बाद में सत्यवतिक का पूत्र तो बनेगा राजा लेकिन अगर भीसन पिता भीसन अरे देवरत ने साधी कर ली और जो उसका पूत्र होगा तो वो राजिगर संभासन के लिए वो युद करसत चीनने के लिए कुछ प्रयास करेगा तो यहाँ पर एक और चाल चलते हैं कि है ठीक है आपने देवरत वचन दिया मैं उसका मानता हूं लेकिन मान लिजे आपके विवाहा के बार आपका पूत्र होगा वो तो राज के लिए जगड़ा करेगा इसलिए वो बोले कि मैं कैसे मान लो कि वह राज्य आपको जो पूत्र होगा जो भी संतान होगी वह आप तो यह सस्वी है हर विद्ध्या में पूड़े आपकी संतान भी वैसे होगी अगर मान लिजे बाइचांस वो राज्य गड़ी छीनने के लिए वो युद्ध करे तो अब हुम जानते कि आगे भि विश्र का बलिदान कर दें किन्तो पित्र भक्त देवरत इससे जरा भी विच्रित नहीं हुए गंभीर स्वर में उन्होंने यह का मैं जीवन भर विवाह नहीं करूंगा आजन ब्रह्मचारी रहूंगा मेरे संतान ही नहीं अब तो तुम संतुष्ठो अब वहां पर जब क ब्रहमचारी रहुगा यानि विवाह नहीं करूंगा वो उनकी पूत्र से क्योंत राज को आश्वासन देते हैं कि अगर मैं विवाह नहीं करूंगा तो अूंके पूत्र होगा उसह से राजगर्दी छिनने का अभी डर आपके मन से निकल गया होगा ऑ बीना विचलित वो यह बिना को सोचे वो आजीवन प्रतिग्या कर लेते कि वो विवा नहीं करें वो जीवन भर ब्रह्मचारी रहेंगे अब यहां पर ही देवरत ब्रह्मचारी बनते हैं तो अब उनको लोग भीष्म नाम देते हैं किसी को आसर ना थी कि तरुड कुमार ऐसी कठोर गिति इसलिए उस दिन से उनका नाम ही भीश्म पड़ गया देखि कितने बात यहां पर सही हुई कि जब उन्होंने बिना सुच समझे प्रतितर उन्होंने क्या अपने पुत्री को दृवरत के साथ विदा कर दिया यानि क्या कि वह अपनी पूत्री को दृवरत के साथ भेज और विचित्र वीर सांतनों के देहवसान के बाद याने उनकी वृत्तियों के बाद चित्रांगंद हस्तनापूर के सिंगासन पर बैठे और उनके युद में मारे जाने पर विचित्र वीर राजा बनते हैं फिर विचितवीर की दो पत्नियां होती हैं अंबिका और अंबालिका अंबिका के पुत्र थे धिश्ट्राष्ट और अंबालिका के पांडू धिश्ट्राष्ट के पुत्र कौर्वो कहला है और पांडू के पांडू महात्मा भीष्म शांतनु के बाद से कुर्छेत्र युद्ध का अंत होने तक उस विशाल राजवन्स के समान कुल नायक यानि कुल के मुख्यक रूप में और पुजी बने रहे शांतनु के बाद कुल वन्स का क्रम यह रह गया यानि यहां पर क्या दो हो जब प्रतिग्या कर लेते हैं कि वर्ट राज अपनी पुत्री को देवरत के साथ भेजते हैं सत्वती का विवा महराजय सांतनु से होता है और सत्वती के दो पुत्र होते हैं कौन-कौन से चिंद्रांगद और विचित्रवीर विचित्रवीर क्या होता है सिंगहासन पर बैठता है लेकिन यूद के दोरान उसकी मृत्य होती है और उसके बाद कौन राजा बनता है विचित्रवीर बनता है विचित्वीर की शादी होती है उनके दो पूत्र होते हैं धित्राष्ट और पांडू तो धित्राष्ट के सोब पूत्र होते हैं और पांडू के पांच धित्राष्ट फी करता है जब पांडू होते हैं उनकी मृत्ति हो जाती है मृत्ति होने के बाद धित्राष्ट राज सिंगहासन सम्हालते हैं अब हम अगले वीडियों पढ़ेंगे अंबा और भीष्म की अंबा और भीष्म की टकराव कैसे होते हैं विद्यार्थ एक बार सब्दार्थ फिर से देख ले जैसे स्वामिनारा